हेलो स्टूडेंट्स, अभी हम लोग क्लास 12 फिजिक्स में मोस्ट इम्पोर्टेंट एमसीक्यू यानी ऑब्जेक्टिव प्रश्न उत्तर को पढ़ेंगे, जो आपके अप्रैल में होने वाले JAC BOARD फाइनल एग्जाम 2022 के लिए वरदान साबित होगी। तो चलिए पढ़ते हैं सब क्वेश्चन को। पहला प्रश्न है, वोल्ट मीटर मापता है विभवांतर को। वोल्ट मीटर मापता है विभवांतर को। ऑप्शन बी सही उत्तर होगा। आगे देखिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में कौन संबंध सही है? ऑप्शन ए वेक्टर ई बराबर वेक्टर एफ बटे क्यू, यानी ई बराबर एफ बटे क्यू होता है। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता बराबर बल बटे आवेश होता है। निम्नलिखित में कौन संबंध सही है? तो ऑप्शन ए सही है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर तीन, विद्युत विभव बराबर होता है, विद्युत विभव बराबर होता है W बटे क्यू, V बराबर W बटे क्यू होता है। ऑप्शन बी सही उत्तर। आगे देखिए अगला प्रश्न, विद्युतीय द्विध्रुव आघूर्ण का एसआई मात्रक होता है कूलाम मीटर। विद्युतीय द्विध्रुव आघूर्ण का एसआई मात्रक होता है कूलाम मीटर। ऑप्शन ए सही उत्तर। आगे देखिए, एक फेराड बराबर होता है, एक फेराड बराबर होता है ऑप्शन बी एक कूलाम प्रति वोल्ट, एक कूलाम प्रति वोल्ट एक फेराड के बराबर होता है। ऑप्शन बी सही उत्तर। आगे देखिए, आवेशित चालक की स्थितिज ऊर्जा होती है हाफ सी we square. आवेशित चालक की स्थितिज ऊर्जा होती है वन बटे two C V square. Option B सही उत्तर। आगे देखिए, हवा में एप्सिलॉन आर का मान होता है, हवा में एप्सिलॉन आर का मान होता है, एप्सिलॉन आर को परावैद्युतांक कहते हैं, जिसका मान मुक्त आकाश में, वायु में, हवा में एक होता है, एक। ऑप्शन सी सही उत्तर। आगे देखिए, विद्युत क्षेत्र में एक आवेशित कण पर लगने वाला बल का मान होता है, विद्युत क्षेत्र में एक आवेशित कण पर लगने वाला बल का मान होता है F बराबर क्यू ई, बल का मान F बराबर क्यू ई होता है। ऑप्शन ए सही उत्तर, क्यू ई।
आगे देखिए, चित्र में ए और बी के बीच समतुल्य धारिता है। चित्र में ए और बी के बीच समतुल्य धारिता बोल रहा है, क्या होगा? तो देखिए चित्र में ए और बी के बीच दो गो सी संधारित्र की धारिता समांतर क्रम में संयोजित है। तो समांतर क्रम में समतुल्य धारिता का सिंपल जोड़ होता है, यानी सी और सी टू सी हो जाएगा। ऑप्शन सी सही उत्तर। चित्र में दोनों सी समांतर क्रम यानी पार्श्व क्रम पैरेलल में संयोजित है और पैरेलल में संधारित्र की समतुल्य धारिता निकालते समय सिंपल जोड़ करते हैं, तो सी सी टू सी हो जाएगा। ऑप्शन सी सही उत्तर। आगे देखिए, प्रतिरोधों के समांतर क्रम संयोजन में निम्नलिखित में कौन राशि समान रहती है? विभवांतर। प्रतिरोधों के समांतर क्रम संयोजन में प्रत्येक प्रतिरोधक के लिए विभवांतर का मान एक समान होता है। श्रेणी क्रम में धारा का मान एक समान होता है और समांतर क्रम में विभवांतर का मान एक समान होता है। ऑप्शन ए सही उत्तर। आगे देखिए, आगे क्वेश्चन है, एक हेनरी बराबर होता है, एक हेनरी बराबर होता है। ऑप्शन ए सही उत्तर होगा। Ten to the power three milli henry, ten to the power three milli henry, option A सही उत्तर होगा। आगे देखिए, कार्बन प्रतिरोध का रंग कोड में पीला रंग का मान होता है। कार्बन प्रतिरोध का रंग कोड में पीला रंग का मान चार होता है, चार। ऑप्शन डी सही उत्तर होगा। कार्बन प्रतिरोध का रंग कोड में पीला रंग का मान चार होता है। आगे देखिए, पदार्थ की प्रतिरोधकता के लिए निम्नलिखित में कौन सही है? प्रतिरोधकता का सूत्र कौन सही है, खोजिए। ऑप्शन ए सही है, रो बराबर R A by L, rho बराबर प्रतिरोध क्षेत्रफल बटे लंबाई, यानी रो बराबर R A by L, option A सही उत्तर। आगे देखिए, विभव प्रवणता बराबर होती है, विभव प्रवणता बराबर होती है D V by D X, D V by D X, option C सही उत्तर होगा। आगे देखिए, विद्युत फ्लक्स का एसआई मात्रक है वोल्ट मीटर, विद्युत फ्लक्स का एसआई मात्रक है वोल्ट मीटर, ऑप्शन सी सही उत्तर होगा।
आगे देखिए, संबंध Q बराबर एन ई में निम्नलिखित में कौन एन का मान संभव नहीं है? आवेश का क्वांटमीकरण थ्योरी में Q बराबर एन ई होता है, जहां पर एन का मान हमेशा पूर्णांक में होता है, ठीक है, दशमलव में और भिन्न के रूप में नहीं होता है। यानी ऑप्शन सी चार दशमलव टू ये संभव नहीं है। एन का मान कभी भी दशमलव में या भिन्न के रूप में संभव नहीं होगा, हमेशा पूर्णांक में संभव होगा। यानी चार, आठ, एक सौ ये संभव है, लेकिन ऑप्शन सी चार दशमलव टू संभव नहीं है। आगे देखिए, आगे प्रश्न है, एक समांतर पट्टिका संधारित्र की धारिता के लिए निम्नलिखित में कौन सही है? एक समांतर पट्टिका संधारित्र की धारिता के लिए निम्नलिखित में कौन सा व्यंजक सही है? ऑप्शन ए सही है, epsilon naught A by D, epsilon naught into A by D ये सही है, ऑप्शन ए सही है। आगे देखिए, विद्युत परिपथ की शक्ति होती है, विद्युत परिपथ की शक्ति यानी पावर होती है वी स्क्वायर बटे आर, ऑप्शन सी सही उत्तर होगा, वी स्क्वायर बटे आर. आगे देखिए लास्ट प्रश्न, धारित्य प्रतिघात होता है, धारित्य प्रतिघात यानी संधारित्र प्रतिघात होता है एक्स सी बराबर वन बटे ओमेगा सी, ऑप्शन डी सही उत्तर होगा, एक्स सी बराबर वन बटे ओमेगा सी, ऑप्शन डी सही उत्तर होगा। तो चलिए अभी हम लोग फिजिक्स में most important, very very important MCQ यानी ऑब्जेक्टिव प्रश्न उत्तर को देखें, जो आपके JAC board final exam April में होने वाले 2022 के लिए वरदान साबित होगी। मिलेंगे फिर अगला ऑब्जेक्टिव वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.